नमस्कार, उत्तराखंड बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं खबरों की। उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने अपने दल बदल के साथ आज लक्सर पहुंचे। लक्सर में राय बहादुर नारायण सिंह शुगर मिल के मुख्य द्वार के सामने बैठकर उन्होंने एक घंटे का मौन व्रत रखा। इस दौरान उनके साथ कांग्रेसी कार्यकर्ताओं का जमावड़ा भी लगा रहा। हरीश रावत का ये मौन व्रत कार्यक्रम किसानों की बढ़ती समस्याओं को लेकर था। धान की फसल की बिक्री में आ रही समस्या, गन्ने का रुका हुआ भुगतान, गन्ने का समर्थन मूल्य घोषित न किया जाना, शुगर मिल का समय से न चलना आदि समस्याओं को लेकर हरीश रावत ने लक्सर में मौन व्रत कार्यक्रम रखा। हरीश रावत का मौन व्रत तीन बजे से चार बजे तक चला। हरीश रावत ने अपने संबोधन में कहा कि केंद्र सरकार ने किसानों की जान इस तरह खींच ली है जिस तरह बंदर सांप को रगड़ रगड़ कर मारता है, उसी तरह केंद्र सरकार ने किसानों की जान खींच ली है।
और जितनी रही सही कसर जितनी रही सही कसर रह गई थी वो महंगाई ने की। हालत ये है, जब बंदर किसी कभी किसी सांप को मार दे तो यूं घिसता है, घिस करके देखता है, यूं देख करके कि कुछ जान है इसमें करके, फिर घिसने लगता है। तो मोदी सरकार भी ऐसे घिस रही है, महंगाई बढ़ा रही है, फिर देख रही है।
प्रधानमंत्री narendra modi के kedarnath दौरे के बाद उत्तराखंड की राजनीति गर्म हो गई है, क्योंकि कांग्रेस ने बीजेपी पर हमला करना शुरू कर दिया है। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल ने प्रधानमंत्री narendra modi पर आरोप लगाते हुए कहा कि जिस तरीके से आज प्रधानमंत्री narendra modi ने बाबा kedarnath के गर्भगृह से अपने पूजा पाठ का लाइव प्रसारण करवाया, जो नियम के खिलाफ है और इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ। यही नहीं, उन्होंने kedarnath से लाइव भाषण भी दिया जो नियम के खिलाफ है और इसकी वजह से उत्तराखंड वासियों की भावनाओं को ठेस पहुंची है, क्योंकि बाबा केदार के मंदिर में कोई भी तस्वीर खींचना या फिर वीडियो बनाना प्रतिबंधित है, लेकिन जिस तरीके से प्रधानमंत्री ने वहां से सीधा लाइव प्रसारण कराया है, उससे उत्तराखंड वासियों की भावनाओं को ठेस पहुंची है। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गोदियाल ने कहा कि मैंने भगवान बाबा kedarnath से प्रार्थना की है कि हे भगवान, दो हज़ार तेरह जैसी आपदा अब हमको मत दिखाना, क्योंकि इंसान गलती का घड़ा है और प्रधानमंत्री narendra modi की इस गलती को भी वो क्षमा कर दे।
जिस तरह से प्रधानमंत्री narendra modi ने kedarnath के दर्शन किए, उसके बाद अब राजनीति गर्म हो गई है और कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष ने प्रधानमंत्री पर निशाना साधा है और उन्होंने kedarnath बाबा से प्रधानमंत्री को क्षमा करने की प्रार्थना की है। उन्होंने कहा कि दो हज़ार तेरह जैसी आपदा फिर हमें ना दिखाएं। जिस तरह से सीधा प्रसारण प्रधानमंत्री narendra modi का हुआ था kedarnath धाम से, वो भी गर्भगृह से, उसके ऊपर काफी आपत्ति जताई है प्रदेश अध्यक्ष ने, कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष ने, जिसके बाद अब राजनीति गर्माती हुई नजर आ रही है। गंगोत्री मंदिर समिति के तीर्थ पुरोहितों और आचार्य गणों की उपस्थिति में कपाट विधि विधान के साथ बंद हुए। इस अवसर पर बड़ी संख्या में तीर्थ यात्री और स्थायी लोग भी मौजूद रहे। कपाट बंद होने के बाद मां गंगा की उत्सव डोली विभिन्न पहाड़ों से होते हुए शीतकालीन गृहस्थल मुखवा पहुंची। तीर्थ पुरोहितों के हवाले से ये जानकारी मिली है कि जिलाधिकारी उत्तरकाशी मयूर दीक्षित ने बताया कि इस यात्रा वर्ष बत्तीस हजार नौ सौ अड़तालीस से अधिक तीर्थयात्री गंगोत्री धाम दर्शन करने आए। गंगोत्री धाम के कपाट शीतकालीन के लिए बंद कर दिए गए हैं। पूरे विधि विधान के साथ द्वार को बंद किया गया। आपको बता दें कि इसकी वजह यह भी है कि इस मौसम में बर्फबारी काफी होती है और लैंडस्लाइड का खतरा भी रहता है, इस वजह से भी कपाट को बंद कर दिया जाता है। अब रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। नरेंद्र नगर के भांगला देवी के गौरजा देवी मंदिर में मूर्ति स्थापना और कलश यात्रा में श्रद्धालुओं की भारी भीड़ उमड़ी। प्रवचन, पूजा पाठ और भजन कीर्तन का ये यज्ञ आठ दिनों तक चलेगा। बता दें, गंगा स्नान के बाद मां गौरजा देवी की डोली बारह से अधिक वाहनों के काफिले के साथ पिचासी किलोमीटर की यात्रा तय कर गाजे बाजे के साथ भांगला गांव पहुंची, जहां वैदिक मंत्रोच्चारण, मां के जयकारों के नारों से मां की डोली का स्वागत किया गया। इस दौरान गगनभेदी जयकारों से पूरा क्षेत्र गुंजियाम हो गया। गाजे बाजे के साथ क्षेत्र में लगभग चार किलोमीटर की भव्य कलश शोभा यात्रा निकाली गई। इस कलश शोभा यात्रा में शामिल महिला, पुरुषों सहित छोटी बड़ी उम्र के श्रद्धालु भी भीड़ दिखी। साथ ही मंदिर समिति की तरफ से विशाल भंडारे का भी आयोजन किया गया। प्रकाशोत्सव दिवाली जहां समूचे देश में हर्षोल्लास के साथ मनाई जाती है, वहीं पलायन की मार झेल रहे पहाड़ में ये त्योहार फीका होता जा रहा है। मगर दाद देनी होगी मानदेय गांव की, जहां पे प्रवासी युवाओं को जो दूर रहते हुए भी पौराणिक संस्कृति के अनुकूल इस त्योहार को मनाने के लिए अपने गांव चले आते हैं। हिंदुओं के सबसे बड़े पर्व दिवाली का ये पूरा देश ही अलग ही महत्व है और देश के हर कोने में लोग अपनी रीति रिवाज के अनुसार बड़े हर्षोल्लास के साथ दिवाली के इस त्योहार को मनाते हैं। वहीं टिहरी जनपद का मांदरा गांव के लगभग पचासी प्रतिशत परिवार पलायन कर चुके हैं, लेकिन गांव के कुछ प्रवासी युवा आज भी गांव की पौराणिक संस्कृति को जिंदा रखने दिवाली मनाने शहरों से गांव आते हैं और पौराणिक संस्कृति के अनुसार गांव में दिवाली मनाते हैं। गांव आकर ये युवा खुद तरह तरह के पकवान बनाते हैं और गांव में रह रहे बुजुर्ग बुजुर्गों को भी खिलाते हैं।
का जो पलायन है स्वयं में एक सामान्य पलायन है, बहुत असामान्य पलायन है। इसको एक राष्ट्रीय चुनौती मान के, एक राष्ट्रीय समस्या, राष्ट्रीय आपदा मान करके इससे निपटा जाना बहुत आवश्यक है। सीमांत का प्रदेश है और सीमांत के इन उच्च और मध्य हिमालय गांव से लोगों का इस तरह विकास के लिए या सुविधाओं के लिए गांव को छोड़ना एक बहुत बड़ी समस्या है। इसको आ, मैं और इस समस्या का निदान इस रूप में सोचता हूँ कि यह चुनौती एक राष्ट्रीय आपदा मान करके।
तहसील विकासनगर क्षेत्र के ग्राम पंचायत आदूवाला के ग्रामीण चार दिन से पानी के संकट से जूझ रहे हैं, जहां ग्राम प्रधान के सहयोग से विभाग ने टैंकरों से गांव में पानी सप्लाई कराया और दूसरी साइड खराब हुए ट्यूबवेल को भी विभाग की तरफ से ठीक कराया गया। लेकिन वहीं आज लो वोल्टेज की वजह से ग्रामीणों ने फिर से पानी के संकट का सामना करा। ग्रामीणों का कहना है कि आदूवाला ग्राम पंचायत में सिंचाई का ट्यूबवेल है, जिससे ग्राम में पीने के पानी के कनेक्शन किए हुए हैं, लेकिन वहीं बिजली विभाग की तरफ से एक ट्रांसफार्मर और लगाया गया है, जो वहां के स्थानीय ग्रामीणों और होटलों को उस ट्रांसफार्मर से जोड़ा गया है, लेकिन डेढ़ महीने से बिजली विभाग का ट्रांसफार्मर रुका पड़ा है। वहीं ग्रामीणों का आरोप है कि डेढ़ महीने से खराब बिजली विभाग ने खराब पड़े ट्रांसफार्मर को सुधारने की जहमत नहीं समझी, जिसकी वजह से ग्रामीणों को पीने के पानी की किल्लत से जूझना पड़ रहा है। वहीं इस संबंध में बिजली विभाग के अधिकारियों से संपर्क साधने की कोशिश भी की गई।
सर, हमारी ग्राम पंचायत आदूवाला में बार बार ट्यूबवेल ख़राब होने के कुछ कारण हैं। जो जल संस्थान की तरफ से अलग से ट्रांसफार्म को रखा गया है, उसी ट्रांसफार्म से कनेक्शन दिए गए हैं गांव की सप्लाई के लिए। होटलों पे सप्लाई उसी से जा रही है। जो इलेवन के we transform रखा हुआ है जल संस्थान की तरफ से, उस पे लोड पड़ने की वजह से, पूरे होटलों का लोड पड़ने की वजह से।
उत्तरांचल उत्थान परिषद के तत्वाधान में निर्मित सेवा निकेतन दुहनिया कोटाबाग लाइब्रेरी का लोकार्पण कल सात नवंबर को होगा। उत्तराखंड उत्थान परिषद के महामंत्री राम प्रकाश पैन्यूरी और कार्यक्रम के प्रदेश संयोजक मनोज पाठक ने संयुक्त प्रेस वार्ता में बताया कि सेवा दीप निकेतन बिठौरिया हल्द्वानी की तर्ज पर लाइब्रेरी कौशल विकास के केंद्र के रूप में कोटाबाग में भी भवन बना है। इस आयोजन में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के केंद्रीय अधिकारी राकेश जैन उपस्थित रहेंगे। संयोजक मनोज पाठक ने बताया कि कोटाबाग कालाडूंगी क्षेत्र के युवाओं को प्रतिभाशाली बनाने के लिए ये भवन कल से क्षेत्र की जनता के लिए काम करना शुरू कर रहा है। वहीं उत्तरांचल उत्थान परिषद प्रतिवर्ष राज्य उत्तराखंड स्थापना दिवस के आयोजन के क्रम में कल ही महापंचायत आयोजित की जाएगी। इस अवसर पर उत्तराखंड के अनेक प्रगतिशील एवं प्रयोग धर्म की काश्तकारों को सम्मानित भी किया जाएगा।
आगामी सात तारीख को कोटाबाग दोहनिया में उत्तरांचल उत्थान परिषद के तत्वाधान में एक बहुआयामी प्रकल्प का लोकार्पण होने जा रहा है, जिसमें लोगों को एक लाइब्रेरी और मातृशक्ति को, जो घरेलू महिलाएं हैं, उनको कंप्यूटर का बेसिक ज्ञान विभिन्न आयामों के माध्यम से, वो चाहे जैविक खेती की बात कहें या छोटे-छोटे उद्योगों के रूप में, जिस तरह से लोग अपनी आर्थिकी का।
पिराना कलियर के मेला भूमि के कई दुकानों और होटलों होटल लगे हैं। वहीं मौखिक वसूली की शिकायत संबंधित आज ज्वाइंट मजिस्ट्रेट अंशुल सिंह मेला भूमि पर पहुंचे और शिकायतकर्ताओं को मौके पर बुलाकर जानकारी ली। ज्वाइंट मजिस्ट्रेट ने मेला भूमि को उन्नीस सौ बासठ के रिकॉर्ड को भी तलब किया और जल्द रिपोर्ट तैयार कर प्रस्तुत करने के निर्देश नायब तहसीलदार को दिए हैं। मामले पर सभासद दानिश का कहना है कि दरगाह पिरान कलियर मेला भूमि में मालिकाना हक को लेकर वक्फ बोर्ड और सेवादारों में लंबे समय से विवाद चल रहा है, जबकि उक्त मेला भूमि ने सात सौ तिरपन वर्षों से दरगाह साबीर ए पाक के सालाना उर्स का भव्य आयोजन होता है। बता दें कि ये पूरा मामला दो हज़ार उन्नीस से पहले उर्स के दौरान लगे मेला भूमि में स्थापित की गई दुकानों और होटलों से जुड़ा हुआ है। अब इसके संबंध में कार्यवाहक प्रबंधक मोहम्मद शफीक को तीन दिन के अंदर रिपोर्ट देने के आदेश दिए गए हैं।
आयोग में दो हज़ार उन्नीस में शिकायत की थी, जो मेले की दुकानें लगती है और नजीर होटल लगता है, उससे वसूली जो की गई थी वो अवैध तरीके से की गई थी। उस पर कल जांच की गई और जांच में पाया कि वसूली गलत तरीके से हुई और वो पैसा कहाँ गया, इसकी संपूर्ण जांच करी जा रही है। और ज्वाइंट मजिस्ट्रेट साहब ने यह पूरा आश्वासन दिया है कि इसमें सही जांच होगी और ये पैसे का जहां भी गया उसकी रिकवरी भी होगी, जहां भी गया। और अल्पसंख्यक आयोग में ये रिपोर्ट दाखिल होगी। उन्नीस सौ बासठ के अकॉर्डिंग ये देखा जाएगा कि ये जमीन किसके नाम थी।
एक हमारा जो स्टेट शेड्यूल कास्ट कमीशन है उनकी एक जांच बैठी हुई थी। जांच ये थी कि दो हज़ार उन्नीस में जो मेला हुआ था यहाँ को दुकानें लगी थी, उसका जो रेंट लिया जाता है दुकानों वाला, उस पर ये इश्यूज उठे थे कि वो किसको लेना चाहिए था और कितना अमाउंट था। तो जो अमाउंट है अभी ये दरगाह प्रबंधक वाले बताएंगे हमें, जो हमारे मैनेजर साहब है शफीक साहब, कि उसमें कितना अमाउंट जमा हुआ था बैंक में, that will be inform to us. दूसरी चीज़ ये आती है ज़मीन को विवाद लेके, एक्चुअली इसका अंडरलाइंग फैक्टर जो अंडरलाइंग इशू है कि ज़मीन किसकी है, तो उसके लिए जो शिकायत करता है सतार सिंह जी, उन्होंने कुछ रिकॉर्ड्स दिए हमें, उस रिकॉर्ड की हम जांच करके ये पहले स्थापित करेंगे कि प्रिलिमिनरी तौर पे कि ये ज़मीन एक्चुअली।
अठारह अक्टूबर को भारी बारिश से क्षतिग्रस्त हुआ पुल गौला फिर से दो पहियों और हल्के वाहनों की आवाजाही के लिए शुरू हो गया है। हालांकि आधिकारिक तौर पर अभी गौला पुल दो पहियों वाहनों के लिए नहीं खोला गया है, लेकिन आम जनता ने गौला पुल से हल्की फुल्की आवाजाही शुरू कर दी है। क्षतिग्रस्त गौला पुल के अप्रोच की मरम्मत का कार्य लगभग पूरा हो गया है, जिसके चलते हल्के और दो पहिया वाहन आवाजाही करने लगे हैं। उम्मीद जताई जा रही है कि अगले एक दो दिन में गौला पुल से वाहनों की आवाजाही शुरू की जाएगी, जिसके बाद हल्द्वानी से गौलापार, टनकपुर और चंपावत जाने वाले यात्रियों को राहत मिलेगी। वहीं गौरतलब है कि अठारह अक्टूबर को भारी बारिश के चलते बड़ा पुल का एक हिस्सा क्षतिग्रस्त हो गया था, जिसके बाद हल्द्वानी का गौलापुर, सितारगंज और खटीमा आदि इलाकों से संपर्क पूरी तरह से कट गया था। उत्तराखंड सरकार और केंद्रीय मंत्रियों के लगातार निरीक्षण के बाद एन एच ए आई के अधिकारियों ने काम में तेजी दिखाते हुए क्षतिग्रस्त गौला पुल के अप्रोच का काम लगभग पूरा कर लिया है। उत्तराखंड में रुड़की की छात्रा अस्मा खान ने नीट की परीक्षा में टॉप किया है। अस्मा खान ने उत्तराखंड में टॉप होने पर कहा कि वो बहुत खुश हैं और उनके परिवार और रिश्तेदार भी काफी खुश नजर आए। उन्होंने कहा कि मुझे यहां तक पहुंचने में काफी समस्याओं का सामना करना पड़ा, जैसे शादी, पार्टी, खेलकूद आदि को त्यागना पड़ा और जो मेरे शौक थे करीब करीब सभी को त्यागना पड़ा।
जो आप उत्तराखंड में टॉपर आई है उसके बारे में आप क्या कहेंगे?
मैं कहना चाहूँगी कि मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। मतलब कहते हैं ना, मैं सेवेंथ क्लाउड पर हूँ इस वक्त, मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं है। और अब जो मेरा टारगेट था वो मुझे अचीव हो गया है और वो मुझे मिलने वाला है। तो मतलब बस अब मैं तो इसी इन्हीं ख्वाबों में हूँ कि हाँ, अब अपने चाहत के कॉलेज में जाएंगे और वहाँ इतनी मस्ती होगी, इतनी पढ़ाई होगी, you know आप सेकंड गॉड कहलाने के फर्स्ट स्टेप पे चढ़ चुके हैं। तो एक बहुत ही अलग लेवल की खुशी है मुझे इस वक्त।
तो आपको जैसे आपने ये नीट की परीक्षा दी, इसमें काफ़ी समस्या का सामना भी करना पड़ा होगा और काफ़ी कुछ त्यागना पड़ा होगा, तो उसके बारे में बताइए।
आ, तो अगर मैं समस्या की बात करूं तो जैसे कि कोविड था, तो जब सेकेंड वेव आई थी तो मतलब इतने रिश्तेदारों का भी इंतकाल हुआ, मतलब सभी बहुत सारी डिमाइसेस हुई, सभी के मतलब I think known लोग, आपके भी बहुत सारे नोन लोग का डिमाइस हुआ होगा। तो वो जब मतलब मैं थोड़ी एम्पैथेटिक काइंड ऑफ पर्सन हूँ, मुझे ज़्यादा फील होता है किसी का भी दुख, तो वो सब चीज़ें मुझे बहुत डिस्टर्ब करती थी मेरी पढ़ाई के लिए कि ये क्यों हो रहा है। और मुझे लगता था मैं इसमें कुछ हेल्प कर सकूँ। और मैंने एक अपनी ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट भी करी थी कॉन्फिडेंट नाम से, जिसमें मैं मतलब लोग हमसे आके अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सके। तो ये सब चीज़ें पढ़ाई के लिए थोड़ी समस्या ही थी एक तरीके से, और बहुत दुख भरा टाइम था, बहुत मेंटली परेशान भी मैं रहती थी कि ये क्यों हो रहा है, ठीक हो जाए।
अल्मोड़ा के तालुका विकासखंड के विजयपुर पाटिया गांव में गोवर्धन पूजा के दिन पाषाण युद्ध खेला जाता है। यहां चंपावत के देवीधुरा की तर्ज पर ऐतिहासिक पाषाण युद्ध यानी कि बगवाल खेली जाती है, जहां पाषाण युद्ध की प्रथा यहां सदियों से चली आ रही है। इस पाषाण युद्ध में दो गुट पचघटिया नदी के दोनों किनारे पर खड़े होकर एक दूसरे के ऊपर जमकर पत्थर बरसाते हैं। इस युद्ध को देखते देखने के लिए क्षेत्र के दर्जनों लोग गांव आते हैं। वहीं पाषाण युद्ध का आगाज पाटिया गांव के मैदान में गाय की पूजा के साथ होता है और इस पाषाण युद्ध का आगाज बाकायदा ढोल नगाड़ों के साथ इस साल भी किया गया, जिसमें योद्धाओं में जोश भरा हुआ दिखा। और इस पाषाण युद्ध की सबसे बड़ी खासियत ये है कि युद्ध के दौरान पत्थरों से चोटिल होने वाले योद्धा किसी दवा का इस्तेमाल नहीं करते, बल्कि मिच्छू बिच्छू घास और उस स्थान की मिट्टी लगा के ही वो तीन दिन बाद ठीक हो जाते हैं।
बग्वाल का कार्यक्रम है, पहले हम इसको छोटे स्तर पर करते थे कि छोटे स्तर में भैया अभी हम इसको छोटे स्तर में ही कर रहे हैं। तो मैं चाहता हूँ कि प्रशासन से भी भैया सरकार से भी ये चाहूँगा कि भैया हम इस कार्यक्रम में आप भी अपना तरफ से हमारी मदद कीजिए और इस कार्यक्रम को जो छोटे छोटे कार्यक्रम है, मिलन जुलन के जो कार्यक्रम है, जो हमारे बग्वाल का जो कार्यक्रम है, इसको कि आप भी अपने स्तर पर लीजिए और प्रशासन भी इसको मदद कीजिए, सरकार भी अपने स्तर से मदद कीजिए और ये भव्य हो सके, क्योंकि ये है जन सम्मेलन वाला काम। इसमें लोगों को अगर आएंगे और लोगों को मैसेज जाएगा तो कहीं ना कहीं इसका एक अच्छा मैसेज आएगा कि पहाड़ में ऐसे कार्यक्रम होते हैं आज।
क्योंकि पहाड़ में ऐसे कार्यक्रम होते हैं तो कहीं ना कहीं इसमें अच्छी मैसेज।
सितारगंज के बिज्जी चौराहे पर भीषण सड़क हादसा हुआ है। बता दें कि नानक मत्ता दिवाली मेले से लौट रहे श्रद्धालुओं की तेज रफ्तार ट्रैक्टर ट्रॉली बिजटी चौराहे पर बने गोल चक्कर से टकरा गई। टक्कर इतनी जबरदस्त थी कि एक व्यक्ति की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि कई लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। बाद में मौके पर पहुंची पुलिस ने स्थानीय निवासियों की मदद से घायलों को एक सौ आठ से सितारगंज के सी एच सी में पहुंचाया, जहां डॉक्टरों ने उपचार के दौरान गंभीर घायलों को रेफर कर दिया है और बाकी घायलों का इलाज चल रहा है। वहीं डॉक्टर रविंद्र सिंह ने बताया कि छुट्टी होने के कारण अस्पताल में डॉक्टरों की कमी के कारण गंभीर घायलों का उपचार करने में डॉक्टरों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।
समथिंग जब मैं बिजली चौराहे पे पहुंचा, वहाँ मैंने देखा एक ट्रैक्टर ट्राली एक्सीडेंट हो गई थी। आठ बज के उनतालीस मिनट पे मेरे द्वारा एक सौ आठ पे फ़ोन किया गया। एक सौ आठ नौ बज के चार मिनट पे आई आई जिसकी मेरे पास जी पी एस फ़ोटो है। सरदार जी ये कह रहे थे लेट आए हैं तो क्या हो गया है, और वहाँ काफ़ी लोग एक्सीडेंटल थे जिसमें एक आदमी की डेथ हो गई है।
ट्रॉली पलटने से काफ़ी सारा मास उसमें मरीजों को लाया गया यहाँ पे, जिसमें से एक मरीज़ की ऑन the spot he death हो गई थी, तो उन्हें ब्रॉड डेड हमारे यहाँ लाया गया। और उसके अलावा कई पेशेंट ऐसे हैं जिनके फ्रैक्चर वगैरह हैं, उनको प्राइमरी ट्रीटमेंट के उपरांत हम आगे रेफर करेंगे। और बाकी काफ़ी सारे पेशेंट ऐसे हैं जिनको कुछ कुछ खुले चोटें हैं, तो उनका इलाज यहाँ पे कर दिया गया है। और दिवाली के उपलक्ष्य में आज स्टाफ थोड़ा कम था, तो इसलिए थोड़ा ज़्यादा वो हो रहा है। यहीं के रहने वाले हैं, यहाँ नानक माता मेला देखने आए थे, यहाँ से वापस जा रहे थे, वापस जाते समय ही ये दुर्घटना हुई है।
उत्तराखंड की खबरों में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए prime tv.